हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। ये देखिए, ये है मेरा मीठू और ये देखिए अभी संध्या का समय हो रहा है और ये रोटी खा रहा है। मीठू को कैसे बोलने सिखाते हैं, तोता को कैसे बोलने सिखाते हैं, इसके बारे में आप इस वीडियो में देखने के लिए आए हैं। तो चलिए हम बारीकी से आपको बताते हैं कि मीठू को कब खाना देना चाहिए और कब नहीं। देखिए मेरा मीठू ये उड़ता है और पेड़ में रहता है और शाम को लौट करके वापस भी आ जाता है। देखिए ये फ्लाइंग के लिए तैयार है, पर इसका मर्जी शायद अभी नहीं है। देखिए चला गया मेरा मीठू उड़ करके, और ये कल सुबह में आएगा और फिर से यहाँ खाना खा के फिर वापस पेड़ में चला जाएगा। और ये देखिए, ये है मेरा दूसरा मीठू जो ये घर पे रहता है। इसका थोड़ा सा पंख डैमेज हो चुका है, इस वजह से ये उड़ नहीं पाता है। और ये भी काफ़ी कुछ सीखा हुआ है, पर इसके ना उड़ने का कारण इसका थोड़ा सा पंख का डैमेज होना है। तोता को कैसे बोलना सिखाते हैं हम आगे बताएंगे। तब तक से आप इस वीडियो को लाइक करते जाइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए हम स्टेप बाय स्टेप बताते हैं क्या करना है और क्या नहीं करना है और क्या खिलाना है और क्या नहीं खिलाना है, ये सब के बारे में जानकारी इसी वीडियो में आज देंगे। तो देखिए हम इसको हाथ में बैठा लिए हैं और इसी तरह से मीठू कटोरे कटोरे और ए रूपू कटोरे कटोरे बोलने सिखाते हैं, मम्मी बोलने सिखाते हैं और पापा। ये मेरा मीठू पहले सीखा हुआ था पर अभी फ़िलहाल में भूल चुका है। और ये तोता लोग लगभग एक साल होने के बाद ही बोलते हैं, जैसे कि छः महीना हो जाता है तब बोलते हैं। और इनको खाने की बात रही तो आप खाना में, खाने में चना दे सकते हैं, गेहूं दे सकते हैं और जो भी आपके यहाँ बीज होते हैं उन्हें दे सकते हैं। मकई भी दे सकते हैं, फल सब्जियां भी दे सकते हैं। कुछ कुछ फल हैं जो हानिकारक होते हैं, जो तोता को नहीं खिलाना चाहिए, और उसके लिए हम इस पिन पिन ऊपर में पिन किया हुआ है, आप उस वीडियो को देख लीजिए या फिर डिस्क्रिप्शन में जाके देख लीजिए। हमारा सारा लिस्ट इस तरह से तैयार किया गया है कि आपको जो भी वीडियो का ज़रूरत पड़े आप यहाँ से सेलेक्ट करके देख सकते हैं। तो चलिए हम आगे दिखाते हैं कि मीठू का खाने में क्या क्या है। तो देखिए मीठू का खाने में है चना, यह है पानी और ये है दाल भात और ये भी दाल भात है और यहाँ फिर से चना है और मीठू यहीं पे रहता है। देखिए ये मेरा छोटा सा आंगन ये गांव में स्थित है, यहीं मेरा घर भी है। यहाँ पे अमरूद का पेड़ है और आसपास का नज़ारा दिखाते हैं। देखिए ये थोड़ा सा आजकल बारिश का मौसम चल रहा है और इधर उधर सामान थोड़ा बिखरे हुए हैं। ये देखिए एक मीठू मेरा वहाँ से आवाज़ दे रहा है, भैया बोल के बुला रहा है।
देखिए, यही है मेरा तोता जिसका नाम है रूपू, और यह इसी प्रकार से सुबह शाम करके आता है और खाना खा के चला जाता है। और बाकी वीडियो आप देख ही सकते हैं। तो हम वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए और चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching this video. हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करके शेयर ज़रूर कीजिएगा।
पुत्र पवन सुत नामा।